Everyone, I am AbhishekSuryvanshi welcomes you all at official YouTube channel of Neuronsclasses, and uh, in this video we are going to start uh, the second question of our 50 plus most important diagram based question series for class 12th biology. So this is the question sec- uh, this is second question of our series. यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया गया है जिसमें एक डायग्राम है, तो इसमें कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, हमें उस क्वेश्चंस के आंसर बताने हैं इस डायग्राम पर बेस्ड। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि ये जो डायग्राम लिया गया है ये क्वेश्चन किस चैप्टर से लिया गया है। तो ये चैप्टर से लिया गया है sexual reproduction, sexual reproduction in human beings, human beings, ठीक है। और टॉपिक का नाम क्या है? टॉपिक है एम्ब्रियोनिक, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन पूछा गया है name the stage of human embryo. तो यहाँ पर जो हमें स्ट्रक्चर दिया गया है, <clears throat> यहाँ पर जो हमें स्ट्रक्चर दिया गया है उसके बारे में हमें स्टडी करना है। तो इसमें पूछा गया है name the stage of human embryo. तो ये ह्यूमन एम्ब्रियो की एक स्टेज बताई गई है और आपको बताना है ये कौन सी स्टेज है, ठीक है। तो देखिए थोड़ा सा इससे पहले का हम, अ, देखते हैं कि जो फैलोपियन ट्यूब होती है उसके बाद में जब यूट्रस की बारी आती है, ठीक है, तो यहाँ पर डे थर्ड में एक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं Morulla, ठीक है। तो ये Morulla स्टेज है और ये Morulla स्टेज यूट्रस की जो एंडोमेट्रियम होती है जो कि हाईली फोल्डेड होती है, डे थर्ड पे ये जो Morulla है यहाँ पर आकर इम्प्लांट हो जाता है, ठीक है। और इम्प्लांट होने के बाद ये जो Morulla है ये थोड़ा सा और साइज में बिग हो जाता है और Morulla के बाद में क्या बनता है, Blastulla बनता है, ठीक है। तो this stage is actually blasto, blastocyst, इसको हम Blastocyst बोल सकते हैं और ब्लास्टो, Blastulla भी बोल सकते हैं इसको, ठीक है। तो ये कौन सी स्टेज है, name the stage of human embryo, blastocyst stage है ये, जो कि कब आती है, डे थर्ड में जब Morulla अ मास ऑफ सेल आता है तो जो एंडोमेट्रियम है हमारी यूट्रस की जो कि हाईली फोल्डेड होती है उस टाइम पे ड्यू टू हार्मोनल चेंजेस ये Morulla आकर इसमें फिट हो जाता है, फिक्स हो जाता है, जिसको हम इम्प्लांटेशन बोलते हैं। और इम्प्लांटेशन के बाद में Morulla, अ, डेवलपमेंट करके ग्रो करके किस में कन्वर्ट होता है, Blastocyst में या Blastulla में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये जो डायग्राम में स्टेज आपको दिखाई गई है ये कौन सी स्टेज है, Blastocyst या Blastulla है, जो कि Morulla के बाद की स्टेज है, ठीक है। तो ये हमारे फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है। Identify A in the figure and mention its function. तो देखो फिगर में ए, ए वाली जो लेयर पूछी गई है जो कि फ्लैट लेयर है, बाहर जो फ्लैट सेल्स की एक लेयर आपको दिख रही है ए, इसको हम एक्चुअली में बोलते क्या है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, दिस इज ट्रोपोब्लास्ट। ट्रोपोब्लास्ट, इस लेयर को हम क्या बोलते हैं, ट्रोपोब्लास्ट लेयर बोलते हैं, ठीक है। Mention the fate of the inner cell mass after implantation in uterus. उससे पहले मैं काम करता हूँ, ट्रोपोब्लास्ट के फंक्शन आपको बता देता हूँ कि ट्रोपोब्लास्ट के फंक्शन क्या होते हैं। जैसा कि अभी मैंने बताया था कि जो यूट्रस की इनर हाईली फोल्डेड मेम्ब्रेन है उसमें जाकर जो Blastulla है आपका, ये यहाँ पर अब ग्रो होने के बाद Blastulla बन जाता है। तो जो ट्रोपोब्लास्ट लेयर है it will actually give rise, क्या क्या चीजें ये देती है, it will give chronicle, chronicle villi, ठीक है, यहां से ही आपकी क्रो-, क्रॉनिकल विलाई बनेंगे, और plus extra embryonic, embryonic membrane, membranes बनाने में ये हेल्प करेगी, ठीक है। फीटस का कोई भी पार्ट, अ, ट्रोपोब्लास्ट से नहीं बनेगा, यानी जो एम-, फीटस जो बेबी डेवलप हो रहा है उसको कोई भी प्रा-, पार्ट ट्रोपोब्लास्ट से नहीं बनेगा। Trophoblast will only give chorionic villi, जो कि एंडोमेट्रियम या प्लेसेंटा से इसको जोड़ने का काम करेगा, और एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन भी ट्रोपोब्लास्ट से बनेगी, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन है, mention the fate of the inner cell mass after implantation in the uterus. जब ब्लास्टो, Blastulla यूट्रस में कंप्लीटली इम्प्लांट हो गया है तो उसके बाद जो अंदर आपको इनर सेल मास दिख रहा है, इनसे क्या होने वाला है, क्या ये बनाएगा, थर्ड क्वेश्चन में आपसे ये पूछा है। तो जो इनर सेल मास है, ठीक है, इनर सेल मास, इससे आपको क्या मिलने वाला है, ये आपको जो हमारी जर्म लेयर होती है, तीनों जर्म लेयर बनाएगा, एक्टोडर्म, एक्टोडर्म, एंडोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म, मीजोडर्म, ठीक है। तो हमारी जर्म लेयर एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म कहाँ से बनेंगी, इनर सेल मास से बनेंगी, और यही ectoderm, endoderm and mesoderm lateral और ऑर्गन्स और बॉडी का डेवलपमेंट इनसे ही होता है। And next in the last question is where are the stem cell located in the embryo. इस एम्ब्रियो में आपसे पूछा है कि, अ, जो स्टेम सेल्स हैं वो कहाँ पर हैं, तो जो स्टेम सेल्स होती हैं वो कहाँ पर हैं, इनर सेल मास में है। किस में है, इनर सेल मास में है, ठीक है। और ये जो आपको ब्लैंक कैविटी दिख रही है, हालांकि ये इस क्वेश्चन में पूछा नहीं है, लेकिन मैं फिर भी बता देता हूँ कि जो ब्लैंक कैविटी है this is actually called blastocoel, ठीक है, ब्लास्टोसील इसको हम बोलते हैं, ठीक है। तो ये मैंने आपको पूरा क्वेश्चन क्लियर कर दिया है, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। I hope आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगर क्वेश्चन समझ में आया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिए। और इससे पहले का जो क्वेश्चन नंबर वन है वो प्ले लिस्ट में आप जाकर देख सकते हैं। You can also follow us on Facebook, Instagram and you can join our Telegram channel.
so that you may get all the hand written notes of this chapter. Thank you, have a good day.